हेलो स्टूडेंट, क्या हाल चाल? I hope आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। आपका स्वागत है Science Medium में। तो आज हम लोग क्लास ट्वेल्थ की बायोलॉजी का chapter number second sexual reproduction in flowering plant discuss करने वाले हैं। हम इसके पहले रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म उसमें बहुत सारी बातें डिस्कस कर चुके हैं। तो आज का हमारा एम, आज का हमारा टारगेट होने वाला है sexual reproduction in flowering plant. ठीक, देखिए पहले तो हम यही डिसाइड कर लेते हैं कि आखिर इस चैप्टर में हमें किन किन चीज़ों को डील करना है। तो मैं आपको जैसे इसमें बता दूं कि पहले फ्लावर के बारे में कुछ बातें दे रखा है एनसीईआरटी में। देखिए ये चैप्टर एक्चुअल में थोड़ा सा बोरिंग और इसमें से इस चैप्टर में बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है। अगर इसमें से क्वेश्चन फ्रेम करना हो तो ऐसे ऐसे टॉपिक, ऐसे ऐसे जगह से क्वेश्चन फ्रेम किए जा सकते हैं जहाँ पे हो सकता है कि आपका ध्यान भी ना गया हो। ठीक है, तो आज हम वो सारी टॉपिक को कवर करेंगे जो नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से या फिर बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल रेलिवेंट है और इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि ये थोड़ा सा बड़ा चैप्टर है और इसमें कुछ ऐसी बातें भी दे रखी हैं जो बिल्कुल टू दी पॉइंट ध्यान नहीं रखनी है, लेकिन हम वो सारी चीज़ों को कवर करेंगे जिनको आपको ध्यान रखना ही रखना है। ठीक है, तो चलिए अब देखिए सबसे पहले मैं इसमें बता दूं कि कुछ बातें हम किसके बारे में करेंगे। जैसे इस चैप्टर में अगर हम बात करें, देखिए तो हमारा पहला पार्ट किसके लिए होगा, फ्लावर के बारे में बात होगा, क्योंकि फ्लावर एंजियोस्पर्म का या फिर प्लांट का सेक्स ऑर्गन होता है, जहाँ पे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होते हैं, जहाँ पे सेक्सुअल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होते हैं, मेल की बात कर लें फीमेल की बात करें तो वो प्लांट के फ्लावर वाले पार्ट में ही प्रेजेंट होते हैं। एंजियोस्पर्म की अगर बात करें, एंजियोस्पर्म का मतलब ही होता है फ्लावरिंग प्लांट। ठीक, फ्लावर की बात करेंगे, फिर हम प्री फर्टिलाइजेशन के बात, बारे में बात करेंगे। Pre fertilization, pre fertilization, pre fertilization समझते हैं, फर्टिलाइजेशन से पहले के जितने भी, जितनी भी घटनाएं हैं, जितने भी फिनोमेना हैं, जितने भी इवेंट्स हैं, उनके बारे में बात हो रहा है कि प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट। फिर इसके बाद से हम क्या बात करेंगे, फर्टिलाइजेशन ना बोल के यहाँ पे ध्यान रखिए डबल फर्टिलाइजेशन। डबल से ऐसा थोड़ा फील नहीं आता है कि कोई काम दो बार हो रहा हो, हाँ तो बिल्कुल यहाँ पे फर्टिलाइजेशन दो बार होगा। हम आगे अच्छे से बात करेंगे कि एक बार एग के साथ होगा, एक बार जो पोलर न्यूक्लियाई उनके साथ होगा, कुछ इस तरीके से। तो ये सारी चीज़ें हम डिटेल में बात करेंगे। अभी सिर्फ आप एक थीम अपने दिमाग में बैठाइए कि इस चैप्टर में हम किन चीज़ों को डील करेंगे और हमें क्या-क्या पढ़ना है, ताकि आप जब चैप्टर को पढ़ें तो वहीं बिल्कुल स्ट्रिक्ट रहें कि अच्छा यही सारी चीज़ें पढ़नी थी। तो क्या पढ़ना है, जैसे डबल फर्टिलाइजेशन, डबल फर्टिलाइजेशन। अच्छा डबल फर्टिलाइजेशन के बाद से अगर फर्टिलाइजेशन हो गया तो क्या फिर हम पोस्ट फर्टिलाइजेशन पढ़ेंगे, पोस्ट फर्टिलाइजेशन।
और सुनिए इसमें क्या पढ़ते हैं हम लोग, और इसमें एक दो नए नए टर्म आएंगे जिनके बारे में आपको ध्यान रखना है। जैसे एपोमि-, एपोमिक्सिस की बात कर लें, पॉली एम्ब्रियोनी की बात कर लें, ये सारे कुछ अलग अलग नए नए टर्म आएंगे, उनके बारे में भी थोड़ी थोड़ी बातें कर लेंगे। तो ये आपके मेन टॉपिक हो गए। इसमें से भी मेन टॉपिक पता है क्या क्या है? ये प्री फर्टिलाइजेशन और ये डबल फर्टिलाइजेशन, यहीं से ज़्यादातर क्वेश्चन आते हैं और यही चैप्टर का थीम है, यही चैप्टर का कोर पार्ट है। ये पोस्ट फर्टिलाइजेशन वाले पार्ट में ना मैक्सिमम चीज़ें आपको ध्यान रखनी है कि कब सीड कैसा बनेगा, किस में न्यूक्लियस प्रेजेंट रहेगा, किस में नहीं प्रेजेंट रहेगा, पेरिस्पर्मिक सीड वगैरह क्या होते हैं, अलग-अलग कुछ छोटे-छोटे नए-नए ऐसे टर्म आएंगे, आप घबराइए नहीं, उन सारे टर्म्स को आप कंप्लीट कर लेंगे, बस समझिए कि ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया। तो सबसे पहले इस चैप्टर में सबसे जो लॉजिकल चीज़ें हैं, जो समझने वाली चीज़ें हैं, उनको हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे, और वो कहाँ आएगा? प्री फर्टिलाइजेशन के अंदर। क्या बात क्लियर है? फिर उसके बाद से कौन सा टॉपिक डिस्कस करेंगे? डबल फर्टिलाइजेशन। क्या बात क्लियर हो रहा है? तो ठीक है। तो अब हम देखिए इसमें कुछ ही चीज़ें हैं जिसको ध्यान रखना है। अब हम बात करते हैं पहले सबसे पहले फ्लावर के बारे में। देखिए फ्लावर के बारे में हम जैसा हम सोचते हैं कि फ्लावर रंग बिरंगे होते हैं, उसमें खुशबू होती है, हाँ ये सारी चीज़ें सेकेंडरी है। ये फ्लावर अपने किसी काम के लिए बनाता है, वो किसी कीट को, ऐसे समझिए किसी ऑर्गेनिज्म को अपने तरफ अट्रैक्ट करने के लिए ए, ए, ये सारी चीज़ों को बनाता है, ताकि उससे होता क्या है कि उससे जो भी pollen grain को लेके आने वाला है वो उसके पास आए, उस फ्लावर से अट्रैक्ट होके वो उसके पास आए, यानी पॉलिनेशन के लिए ये सारी चीज़ें होती हैं। क्या बात है, समझ में आ रही है आपको? तो चलिए अब हम डिस्कस करने हैं कि sexual reproduction in flowering plant. पहले तो फ्लावरिंग प्लांट क्या होता है? एंजियोस्पर्म को ही कहते हैं, एंजियोस्पर्म को ही कहते हैं। जैसे कि एनिमल में सबसे ज़्यादा वेल डेवलप हम लोग हैं, मैमल है ना, तो इसी तरीके से जो प्लांट में होते हैं ना, जो सबसे वेल डेवलप होते हैं उनको हम कहते हैं एंजियोस्पर्म, जो इवोल्यूशन की रेस में सबसे आगे हैं, उनके बारे में बात हो रही है। चलिए अब जैसे हम बात कर रहे हैं, flower are morphological and embryological marvel and a site of a sexual reproduction. इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? फ्लावर क्या है? Site of a sexual reproduction, यानी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए फ्लावर वो साइट है, क्योंकि फ्लावर के पास ही सेक्सुअल रिप्रोडक्शन परफॉर्म होगा या फ्लावर में ही सेक्सुअल रिप्रोडक्शन परफॉर्म होगा। और लेकिन कुछ बातें जैसे मॉर्फोलॉजिकली और एम्ब्रियोलॉजिकली मार्वेल है, ये किसके लिए? फ्लावर के लिए बात हो रहा है। चलिए जैसे कुछ बातें एनसीईआरटी में दे रखी हैं। Flower fascinating organ of angiosperm, fascinating organ की बात हो रही है। जैसे में देखिए कि एस्थेटिक के लिए फ्लावर यूज होता है, ऑर्नामेंटल सजावट के लिए होता है, सोशल कामों में यूज होता है, रिलीजियस एंड कल्चरल वैल्यू भी है फ्लावर की, इमोशन, इमोशन को रिप्रेजेंट करने के लिए भी फ्लावर वगैरह यूज किया जाता है। यानी फ्लावर के बहुत सारे काम है, परफ्यूम बनाने में फ्लावर का यूज किया जाता है, होता है ना। तो ये कुछ ऐसे काम हैं जो ह्यूमन अपनी बेनिफिट के लिए यूज करता है। लेकिन फ्लावर का एक्चुअल काम क्या है? फ्लावर का एक्चुअल काम है सीड को बनाना, फ्रूट को बनाना, ठीक। चलिए अब हम बात कर रहे हैं एक फ्लावर का डायग्राम देखिए। इसमें फ्लावर में सबसे पहले जैसे देखिए Anther और फिलामेंट। फ्लावर में जो मेल पार्ट होता है ना Androecium, जो फीमेल पार्ट होता है उसको कहते हैं Gynoecium. Androecium और Gynoecium. तो जो Androecium स्टेमेन है उसमें फिलामेंट और Anther प्रेजेंट होते हैं। और फिर अगर हम फीमेल की बात कर लें तो फीमेल में स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी, स्टिग्मा, स्टाइल एंड ये ओवरी, ये फीमेल के पार्ट हो गए, फीमेल सेक्स ऑर्गन के पार्ट हो गए। Anther और ये फिलामेंट, ये दोनों स्टेमेन बनाते हैं, ठीक। और ये तीनों जो मिलके देखिए, ये तीनों मिलके बनाते हैं pistil, ठीक। तो स्टेमेन और pistil. और फ्लावर में कौन कौन सा सबसे बाहरी जो पंखुड़ी जैसा होता है उसको सेपल कहते हैं, उसके बाद आता है पेटल। जो रंग बिरंगा फ्लावर आपको दिखता है ना, जो रंग बिरंग की उसकी पंखुड़ियाँ होती हैं उसको पेटल कहते हैं, और जो साइड में उसके बाहर में ग्रीन कलर का उस तरीके से होता है उसको हम सेपल कहते हैं। क्या बात क्लियर हो गई? चलिए अब हम इसमें क्या डिस्कस करने वाले, प्री फर्टिलाइजेशन, यानी फर्टिलाइजेशन से पहले की जितनी भी घटना है, जितनी फिनोमेना है उसको डिस्कस करेंगे। प्री फर्टिलाइजेशन, इसमें जो स्ट्रक्चर होंगे, जो स्ट्रक्चर बनेंगे, जो इवेंट्स होंगे, उनके बारे में डिस्कस किया जाएगा। जैसे प्री फर्टिलाइजेशन में अब हम बात कर रहे हैं फ्लावर के बारे में। जैसे मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर Androecium, जैसे बंच ऑफ स्टेमेन Androecium हो गया, बहुत सारे Androecium एक साथ में होते हैं तो उसको Androecium बोल दिया जाता है। इसी तरीके से फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर Gynoecium, जैसे बहुत सारे pistil होते हैं एक साथ में होते हैं उसको क्या बोल दिया जाता है, Gynoecium बोल दिया जाता है। क्या बात क्लियर है? इसी तरीके से अगर अब हम बात करते हैं एक एक करके, पहले मेल वाले पार्ट को डिस्कस कर लेंगे, फिर फीमेल वाले पार्ट को डिस्कस कर लेंगे, बस। अरे ये पार्ट कंप्लीट हो गया। अरे ऐसे ही तो पढ़ना है इसमें ना। तो चलिए मेल वाले पार्ट में देखिए स्टेमेन, Microsporangium and pollen grain. देखिए माइक्रो वर्ड ना मेल के लिए आएगा और मेगा वर्ड फीमेल के लिए आएगा, ठीक है। तो स्टेमेन, स्टेमेन में दो पार्ट होते हैं, एक होता है फिलामेंट, एक होता है Anther. एक फिलामेंट होता है जो लंबी सी लाइन गई होती है, जैसे यहाँ देखिए फ्लावर में देख लीजिए तो ये जो पतली सी लंबी लंबी लाइनें गई हैं इसको फिलामेंट कहते हैं, और ऊपर ये जो पार्ट है उसको क्या कहते हैं हम, Anther कहते हैं, और दोनों मिलकर क्या बनाते हैं, स्टेमेन बनाते हैं। इसी तरीके से अगर टिपिकल एंजियोस्पर्म की, एंजियोस्पर्म की Anther की बात करें तो बाईलोब्ड और डाईथिकस होता है। बाईलोब मतलब दो लोब होते हैं, जैसे देखिए तो एक ये लोब, ये दूसरा लोब, और उसमें दो थिका, एक लोब में दो थिका होते हैं, दो कंपार्टमेंट होते हैं, एक ये, दूसरे में भी एक। तो क्या इसमें टोटल कितने थिका हो गए, चार थिका हो गए, अरे फोर थिका हो गए ना इसमें, तो इस वजह से। लेकिन होता कैसा, बाईलोब्ड डाईथिकस, मतलब एक लोब में दो थिका प्रेजेंट होते हैं, तो इस वजह से बाईलोब डाईथिकस कहते हैं। अब अगली वाली लाइन में देखिए तो जैसे Anther, क्या ये टेट्रागोनल हो गया, टेट्रागोनल हो गया ना, यहाँ से चार हो गए तो टेट्रा, टेट्रा मतलब चार, तो फोर साइडेड होता है। तो Anther कैसा होता है, जैसे ये Anther, जैसे यहाँ से देखिए ऐसे फिलामेंट निकला रहता है, तो ये है अपना Anther और ये है फिलामेंट। क्या हम मेल वाले पार्ट के बारे में, मेल सेक्स रिप्रोडक्टिव पार्ट के बारे में बात कर रहे हैं, तो इसमें से Anther और ये फिलामेंट हो गया। अब देखिए ये चार साइड, फोर साइडेड हो गए, इसमें चार कैसे हो गए, यहाँ पे थिका हो गए। अब इसके बारे में बात हो रही है। अब ये जो फोर है, फोर थिका है या फोर साइडेड है, इसी के रिस्पेक्ट में अगर बात करें तो four microsporangia located at a corner, क्योंकि चार कॉर्नर अलग अलग तरीके से बन गए और फोर कॉर्नर बन गए, तो इन्हीं फोर कॉर्नर में तो Anther के इन्हीं फोर कॉर्नर में पॉलन ग्रेन का डेवलपमेंट होगा, आगे हम डिस्कस करेंगे। टू इन ईच लोब, हर लोब में दो है और दो लोब है। क्या यहाँ तक बात क्लियर क्लियर हो रही है? ठीक है। अब देखिए, अब माइक्रोस्पोरेंजिया आगे चल के डेवलप होगा, डेवलप होकर पॉलन सैक बनाएगा। पॉलन सैक एक तरीके का पाउच होता है। अच्छा, माइक्रोस्पोरेंजिया अभी डिस्कस करेंगे इसके बारे में कि आखिर में माइक्रोस्पोरेंजिया यानी कि फोर माइक्रोस्पोरेंजिया है, फोर माइक्रोस्पोरेंजिया, एक यहाँ पे देखते जाइए, एक यहाँ पे Anther में जो मैं बना रहा हूँ, ऐसे इस तरीके से ये चार क्या हो गए माइक्रोस्पोरेंजिया। अब ये आगे चल के डेवलप होंगे और पॉलन सैक बनाएंगे, और पॉलन सैक में पॉलन ग्रेन खूब सारा भरा होगा, packed with pollen grain, pollen grain से वो भरा रहता है। अब देखिए ये एक एनसीईआरटी का डायग्राम, इसको थोड़ा सा देख लीजिए। पहला जो ये ए डायग्राम दे रखा है, ये एक टिपिकल स्टेमन का दे रखा है। टिपिकल स्टेमन में एक तो फिलामेंट होगा और एक होगा Anther. Anther में देखिए ये जो पार्ट है ना, एक ये सामने जो फ्रंट वाला जो ब्लू ब्लू कलर का मैं ऐसे दिखा रहा हूँ, और एक देखिए, एक देखिए पिंक कलर का ये पीछे दिखा रहा हूँ, तो ये बाई लोब्ड हो गए। और इन लोब में ये बीच वाली जो लाइन ऐसे बढ़ रही है ना, ये थिका में उसको बांट रही है, तो बाई लोब डाईथिकस होते हैं।
क्या बात क्लियर हो गई? अब इसी को अगर हम कट कर लें, कट करके ऊपर से ऐसे देखें तो ये पॉलन सैक है, एक बैग है, और इस पॉलन सैक के अंदर खूब सारे ये पॉलन ग्रेन भरे हुए हैं। क्या बात क्लियर है? ये लाइन ऑफ डिसेंस है। डिसेंस मतलब जहां से वो रप्चर होगा। जब पॉलन ग्रेन डिहाइड्रेट हो जाएंगे, मैच्योर हो जाएंगे, तो पॉलन, अ, जो Anther है वो रप्चर करेगा, डिसेंस होगा, वो फट जाएगा और पॉलन ग्रेन उससे डिफ्यूज हो जाएंगे, बाहर आ जाएंगे। क्या यहाँ तक बात समझ में आई? तो अभी तक हम क्या डिस्कस किए? अभी तक हम ये डिस्कस किए कि स्टेमन मतलब फिलामेंट और Anther से बना होता है, और एक टिपिकल Anther, जो टिपिकल Anther होता है वो बाइलोब्ड और डाइथिकस होता है, जिसमें फोर साइडेड होते हैं, टेट्रागोनल कहते हैं, फोर माइक्रोस्पोरेंजिया लोकेटेड होते हैं हर एक कॉर्नर पे। क्या बात क्लियर हो गई? सिर्फ इतनी सी बात थी। अब हम Anther के बारे में और अच्छे से डिस्कस करते हैं। जैसे ये देखिए Anther के बारे में यहाँ पे कुछ बातें डिस्कस हो रही हैं। जैसे ये चार कॉर्नर है जिसके बारे में बात हो रहा था, ये Anther को, अ, Anther को ऐसे बना रहे हैं पूरा का पूरा, ये जो लाइन है ये Anther को रिप्रेजेंट कर रही है। अब इसमें फोर, यहाँ पे अगर देखिए ये जो चार के चार कॉर्नर जो थे ना वहाँ पे फोर माइक्रोस्पोरेंजिया, उन्हीं के बारे में बात हो रहा है। अब ये फोर माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर स्पोरोजिनस टिश्यू प्रेजेंट होते हैं चारों कॉर्नर पे। अब इसमें स्पोरोजिनस टिश्यू प्रेजेंट होते हैं। अब इसी के जस्ट बाहर, स्पोरोजिनस टिश्यू के जस्ट बाहर एक लेयर होती है जिसे हम टेपिटम कहते हैं। अब उसके बाहर, टेपिटम के बाहर देखिए हम अंदर से बाहर की तरफ आ रहे हैं, टेपिटम से बाहर मिडिल लेयर, फिर उसके बाद इंडोथीसियम, फिर उसके बाद एपिडर्मिस। एपिडर्मिस एक सरफेस को रिप्रेजेंट करती है, एक फ्री सरफेस को रिप्रेजेंट करती है एपिडर्मिस। अब जो ये मिडिल लेयर, इंडोथीसियम और एपिडर्मिस, जो ये तीन लाइनें बनाई गई हैं ना, इनका फंक्शन होता है प्रोटेक्शन का और डिसेंस में हेल्प करते हैं ये, यानी प्रोटेक्शन करते हैं उस Anther को, वो Anther का जो पार्ट बना रहा है उसमें जो पॉलन ग्रेन है उन सारी चीज़ों को ये प्रोटेक्ट करते हैं। यानी इनका फंक्शन कैसा होता है, प्रोटेक्शन नेचर का, और ये डिसेंस में हेल्प करते हैं, क्योंकि जब ये खुद ही एक दूसरे से अलग हो जाएंगे, दूर जाएंगे, रप्चर करेंगे, तो वही उसी फिनोमेना को तो डेसेंस बोल देते हैं। अब देखिए, अब स्पोरोजिनस टिश्यू से आगे चल के स्पोरेंजिया बनेगा, माइक्रोस्पोरेंजिया। अब वो माइक्रोस्पोरेंजिया से फिर, उम, क्या कहते हैं, इसी में माइक्रोस्पोरेंजिया बनेगा, और माइक्रोस्पोरेंजिया फिर डेवलप होकर पॉलन सैक, पॉलन सैक के अंदर पॉलन ग्रेन बहुत सारे बनेंगे। और टेपिटम का का, काम होता है नरिशमेंट प्रोवाइड करने का। क्या बात क्लियर है? तो अब जैसे टेपिटम के लिए बारे में, टेपिटम के बारे में देखिए, नरिशेस डेवलपिंग पॉलन ग्रेन, तो टेपिटम का फंक्शन क्या होता है, पॉलन ग्रेन को नरिश करना, उसको न्यूट्रिशन देना, उसकी देखभाल करना। और टेपिटम के बारे में कुछ बात है, डेंस साइटोप्लाज्म होता है, टेपिटम का साइटोप्लाज्म डेंस होता है। एक्चुअल में जो लोग नरिशमेंट प्रोवाइड करते हैं, आगे चल के हम न्यूसेलस के बारे में भी पढ़ेंगे, तो देखिए ध्यान से थोड़ी चीज़ों को समझते जाइए। जो लोग न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करते हैं किसी दूसरे को, उनका इन जनरली अगर हम बात करें तो उनका साइटोप्लाज्म डेंस होता है, बिल्कुल पैक्ड होता है एकदम, मतलब काफ़ी ऐसे कह लीजिए उसका कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा होता है, ठीक।
Generally more than one nucleus, और टैपिटम के पास एक से ज़्यादा जनरली न्यूक्लियस होते हैं। क्या बात क्लियर हुआ? तो देखिए यहाँ पे हम Anther से रिलेटेड बहुत सारी बातें कर लिए, ठीक। अब हम बात कर रहे हैं माइक्रोस्पोरोजेनेसिस, यानी कहीं ना कहीं हम पॉलन ग्रेन के फॉर्मेशन की बात कर रहे हैं। माइक्रो वर्ड आता है ना मेल के लिए, और मेल में क्या बनता है? पॉलन ग्रेन बनता है। तो माइक्रोस्पोरोजेनेसिस की अगर हम बात कर लें तो ऐसी प्रोसेस जिससे माइक्रोस्पोर का फॉर्मेशन हो, क्या बात समझ में आ रही है? मतलब पॉलन मदर सेल से जो पॉलन ग्रेन है उसका फॉर्मेशन माइक्रोस्पोरोजेनेसिस है, ठीक है। जैसे देखिए, the process of formation of microspore from a pollen mother cell, PMC कहते हैं, थ्रू मियोसिस। सर मियोसिस क्यों? आज से ही ध्यान रखिए, गैमीट का फॉर्मेशन मियोसिस से ही तो बनता है, क्योंकि अगर टू एन है और गैमीट बनाना है, अगर ये टू एन है और फिर गैमीट बनाना है तो एन ही तो होगा। देखिए मियोसिस, मियोसिस में क्या होता है अल्टीमेटली, देखिए मैं यहाँ पे आप थोड़ा सा मियोसिस, मियोसिस के बारे में ऐसे बता देता हूँ। मियोसिस अगर ये टू एन सेल है तो टू एन से फोर सेल बनेंगी और सबकी पोलॉइडी एन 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 होगी। ऐसा क्यों? क्योंकि एक गैमीट मेल वाला होगा, एक गैमीट फीमेल वाला होगा, तो जो बेबी डेवलप होगा, जो नया इंडिविजुअल डेवलप होगा, उसमें अल्टीमेटली टू एन कंजर्व रह जाएगा। क्या बात क्लियर है ना? तो एक गैमीट में तो उसके हाफ क्रोमोसोम होने चाहिए ना पेरेंटल के या फिर वेजिटेटिव सेल के रिस्पेक्ट में। क्या बात क्लियर हो रही है? अब यहां से आगे देखिए तो अब Anther का डेवलपमेंट थोड़ा सा देख लीजिए। स्पोरोजेनस टिश्यू टू एन होता है, जिसी को हम पॉलन मदर सेल कह देते हैं। पॉलन मदर सेल क्योंकि मदर ही तो बच्चे को जन्म देगी, और यहाँ पे बच्चा कौन है? पॉलन ग्रेन है। पॉलन ग्रेन को बनाने वाली जो सेल होगी उसी को पॉलन मदर सेल बोल दिए, और वो है कौन? स्पोरोजिनस टिश्यू है। देखिए स्पोरोजिनस टिश्यू यहाँ पे मैं बना के आपको दिखा रखा हूं ना स्पोरोजिनस टिश्यू के बारे में, ठीक है। अब देखिए ये टू एन है और हमें चाहिए क्या? एन वाला, तो क्या मियोसिस डिवीजन करा लें? बिल्कुल मियोसिस डिवीजन होगा। अब इससे क्या बनेंगे? माइक्रोस्पोर टेट्राड बनेगा। टेट्राड क्यों? क्योंकि ये चार सेल बनेंगे ना, तो टेट्राड चार सेल के लिए, और आपस में ये एक साथ जुड़े रहते हैं, एक बंच में रहते हैं, गुच्छे में रहते हैं, तो उनको माइक्रोस्पोर टेट्राड बोल दिया जाता है। कुछ ऐसे बनेंगे, ये चार सेल बन गए, आपस में जुड़े हैं, और ये आगे चल के मैच्योर होंगे और डिहाइड्रेट हो जाएंगे। मैच्योर होंगे और डिहाइड्रेट, डिहाइड्रेट मतलब पानी उनकी बॉडी से निकल जाएगा और मैच्योर हो जाएंगे। तो माइक्रोस्पोर टेट्राड ही आगे चल के, अब ये डिहाइड्रेट होंगे तो क्या ये अलग अलग हो जाएंगे? तो इससे जब ये बनेगा तो ऐसे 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 चार पॉलन ग्रेन बन गए, पॉलन ग्रेन बन गए, और पॉलन ग्रेन को ही मेल गैमेटोफाइट कहते हैं, क्योंकि ये मेल गैमेटोफाइट स्टेज को रिप्रेजेंट करता है। कौन? Pollen grain. क्या यहां तक बात क्लियर है? बिल्कुल। अब देखिए अच्छा, हम कैसे कैसे डिस्कस कर रहे हैं? पहले माइक्रो, पहले हम Anther के बारे में डिस्कस, मतलब स्टेमन के बारे में डिस्कस किए, फिर Anther और फिलामेंट के बारे में डिस्कस, फिर Anther के बारे में अच्छे से डिस्कस किए, फिर microsporogenesis के बारे में बात कर रहे हैं। अब microsporogenesis से हमारे पास पॉलन ग्रेन बन गया। अब पॉलन ग्रेन के बारे में कुछ बातें कर लेते हैं। क्या स्टेप वाइज स्टेप चल रहे हैं? अरे कुछ है ही नहीं, सिर्फ इतनी सी ही बातें हैं, जितना बताया जा रहा है सिर्फ ध्यान से सुनते जाइए, एक कहानी की तरह मूवी चल रही है, एंजॉय करिए। सुनिए, पॉलन ग्रेन है। अब ये पॉलन ग्रेन है तो पॉलन ग्रेन के बारे में कुछ बातें ध्यान रख लीजिए। पहला तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसी को हम मेल गैमेटोफाइट कहते हैं। देखिए, different species show variety of architecture in a pollen grain. देखिए एनसीईआरटी में डायग्राम दे रखा है, जो एक्साइन होता है ना, बाहर की सबसे बाहर की जो लेयर होती है स्पोरोपोलेनिन की जो बनी होती है ना, पॉलन ग्रेन है, तो हर पॉलन ग्रेन के ऊपर ना उसकी शकल सूरत अलग से होती है। जैसे हर कोई लड़का अलग अलग तरीके का बाल वाल कटा लेता है ना, कोई बिल्कुल मुंडा हो जाता है, मतलब ऐसे कर लिया है एकदम बाल ही नहीं है, एकदम महाकाल बन के घूम रहा है, और किसी के खूब लंबे लंबे से बाल होते हैं ना, ऐसे ऐसे आड़े आड़े टेढ़े से। तो ये पॉलन ग्रेन का मतलब आर्किटेक्चर, इसका बनावट अलग अलग होता है अलग अलग स्पीसीज में। क्या बात क्लियर हो रही है? इसी के बारे में बात हो रहा है, ठीक। चलिए अब हम बात कर रहे हैं rich in nutrient. Pollen grain में बहुत सारा न्यूट्रिएंट होता है, और पॉलन ग्रेन में न्यूट्रिएंट होगा ही ना, क्योंकि वहां पे उसको आगे चल के अपनी स्पीसीज को जिंदा रखना है। उसमें एक गैमीट है, एक जिंदा सेल है, जो कि पूरी की पूरी स्पीसीज उसी, उसी चीज़ पे निर्भर कर रही है, उसी चीज़ पे डिपेंडेंट कि उसकी स्पीसीज आगे बढ़ेगी या क्या करेगी। तो ये उसमें खूब सारे न्यूट्रिएंट भरे होते हैं। तो यानी पॉलन ग्रेन के बारे में रिच इन न्यूट्रिएंट, यानी खूब सारा न्यूट्रिएंट होता है, इसको एथलीट्स वगैरह बहुत सारे यूज करते हैं, ठीक। और पॉलन ग्रेन का डायमीटर कितना होता है? 25 से 50 माइक्रोमीटर डायमीटर होता है। टू प्रोमिनेंट लेयर, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसमें दो प्रोमिनेंट लेयर होती हैं। किसी भी, जैसे मान लेते हैं ये कोई पॉलन ग्रेन है ना, तो एक लेयर मान लीजिए ये हो गई, ठीक, और एक दूसरी लेयर ऐसे हो गई, ठीक। चलिए देखिए, जैसे एक को कहते हैं इंटाइन, जो अंदर होती है इंटाइन, जो बाहर होती है उसको कहते हैं एक्साइन। क्या बात क्लियर है? जो इंटाइन होती है वो थिन एंड कॉन्टिन्यूअस होती है। क्या ये अंदर वाली लाइन इंटाइन है? तो थिन और कॉन्टिन्यूअस है। ये किसकी बनी होती है? Made up of cellulose and pectin, यानी इंटाइन सेलुलोज और पेक्टिन की बनी होती है। नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और पूछी भी गई है एग्जाम में। अगर एक्साइन की बात कर लें तो मेड अप ऑफ स्पोरोपोलिनिन। देखिए स्पोरोपोलिनिन ना मोस्ट रेजिस्टेंट ऑर्गेनिक मटेरियल है, यानी स्पोरोपोलिनिन को किसी भी एंजाइम से डिग्रेडेड या किसी भी एसिड से डिग्रेडेड नहीं किया जा सकता है। ये बहुत ज़्यादा स्ट्रांग, बहुत ज़्यादा मजबूत या बहुत ज़्यादा स्टेबल कंपाउंड बन जाता है। स्पोरोपोलिनिन एक बहुत ही स्टेबल कंपाउंड है। इसको डाइजेस्ट करने वाला एंजाइम डिस्कवर नहीं हुआ है, या नेचुरली कोई ऐसा एंजाइम मिलता ही नहीं जो इसको डिग्रेड। इसी इसी वजह से तो बहुत सारे पॉलन ग्रेन दस हजार साल, बीस हजार साल से ऐसे ऐसे कई बार पॉलन ग्रेन के जो फॉसिल वगैरह मिलते हैं ना, उसमें उसका एक्साइन या पॉलन ग्रेन बिल्कुल वैसा का वैसा मिला है। अरे क्या बात क्लियर है। तो किसकी वजह से? स्पोरोपोलिनिन की वजह से, क्योंकि किसी पॉलन ग्रेन की सबसे बाहरी कवरिंग कौन सी है? ये स्पोरोपोलिनिन ही तो है, एक्साइन ही तो है, और ये मोस्ट रेजिस्टेंट ऑर्गेनिक मटेरियल है, इस वजह से ये और ही भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। Exine has a germ pore. Germ pore का क्या मतलब होता है? ये पॉलन, पॉलन ग्रेन है, आगे चल के ये पॉलन ट्यूब भी बनाएगा। जब ये स्टिग्मा पे लैंड करेगा तो आगे चल के ये पॉलन ट्यूब बनाएगा, हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो जब ये पॉलन ट्यूब यहाँ से निकलेगा तो उसको निकलने के लिए कोई तो जगह चाहिए। क्यों? क्योंकि हम लोग तो यही बताना है कि intine most resistant organic material है, तो इसके लिए कहीं ना कहीं से एक दरवाजा तो होना चाहिए जो पॉलन ट्यूब निकले बाहर। पॉलन ट्यूब कहाँ से निकलता है? जर्म पोर से। ये क्या है? जर्म पोर। तो जर्म पोर कहाँ प्रेजेंट होता है? इंटाइन या एक्साइन पे? एक्साइन पे। ये सारे नीट के लिए बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन है, बोर्ड के लिए भी अच्छा है। ये सारी चीजें आप ध्यान रखिए, बोर्ड आपका बेहतर जाएगा। जितना बताया जा रहा है ना, सिर्फ इतना ध्यान रखिए, ये मोर देन सफिशियंट है। अरे इससे ज्यादा और कुछ नहीं है इंफॉर्मेशन, इतना ही है, सिर्फ ध्यान रखिए। ठीक, चलिए अब हम बात कर रहे हैं कि एक मैच्योर पॉलन ग्रेन के बारे में। Mature pollen grain has two cell, vegetative cell, generative cell. एक चीज का बस ध्यान रखिए इस चैप्टर में, मैं सही बता रहा हूं, सिर्फ एक ही की, की वर्ड बोलूंगा जो इस चैप्टर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, सीक्वेंस का सिर्फ ध्यान रखिए कि आखिर microsporogenesis है तो उसमें क्या होता है, किसको हम एग्जैक्टली क्या बोलते हैं, फिर कि, किसके बाद क्या हो रहा है, यही सारी चीज़ें सिर्फ आप ध्यान रखिए। जैसे पॉलन ग्रेन के बारे में, एक मैच्योर पॉलन ग्रेन के बारे में अगर हम बात करें तो दो तरीके की सेल होती है, कम से कम दो तरीके की सेल होगी एक मैच्योर पॉलन ग्रेन में। एक को कहते हैं वेजिटेटिव सेल और एक को कहते हैं जनरेटिव सेल। ठीक, वेजिटेटिव सेल के बारे में लार्ज होती है, इरेगुलर न्यूक्लियस होता है, एबंडेंट फूड रिजर्व होता है, इसमें बहुत सारा फूड रिजर्व। अब वेजिटेटिव का काम ही होता है ना किसी स्ट्रक्चर को बनाना, किसी डिजाइन को बनाना, है ना, स्केलेटल को बनाना, बाकी इस तरीके से वेजिटेटिव का काम ही होता है। जो जनरेटिव सेल होती है ना, यही जनरेशन टू जनरेशन ट्रांसफर होते रहता है, यहीं से इंफॉर्मेशन, यहीं से डीएनए आगे ट्रांसफर होते रहता है। तो अब ये देखिए जनरेटिव जो सेल होती है ना, अब इसमें जो जनरेटिव सेल होता है किसमें, पॉलन ग्रेन में। पॉलन ग्रेन में दो सेल, कम से कम दो सेल, एक मैच्योर पॉलन ग्रेन में कम से कम दो सेल। सर कम से कम क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि थ्री सेल स्टेज वाले भी पॉलन ग्रेन होते हैं, तो ये जो टू सेल स्टेज वाला पॉलन ग्रेन है ना, उसके बारे में कम से कम हम बात कर रहे हैं। तो generative cell small and float in a cytoplasm of vegetative cell. Vegetative cell के साइटोप्लाज्म में क्या करता है, फ्लोट करते रहता है, तैरते रहता है। अभी इसका डायग्राम हम देखेंगे एनसीईआरटी वाला। ये स्पिंडल शेप का होता है और डेंस साइटोप्लाज्म होता है, यानी इसका भी साइटोप्लाज्म कैसा होता है, डेंस होता है। एक डेंस साइटोप्लाज्म और कहां पढ़े हैं हम, एक डेंस साइटोप्लाज्म हम पढ़े हैं कहां पे, अभी पढ़ के आए ना टैपिटम में, क्या बात क्लियर है? टैपिटम का फंक्शन क्या था? नरिशमेंट प्रोवाइड करना, किसको? स्पोरोजिनस टिश्यू को, पॉलन ग्रेन को। क्या बात क्लियर है? ठीक है, जैसे देखिए, जैसे ये डायग्राम देखिए, अभी हम कुछ देर पहले पढ़ के जो निकले थे ना, यहाँ ये बीच में एक कनेक्टिव होता है। देखिए हम लोग क्या एकदम, अ, एकदम सस्ता वाला डायग्राम पढ़े थे। देखिए ये स्पोरोजिनस टिश्यू था सारे कॉर्नर पे, इसी के बाहर में टैपिटम है, इसके बाद आता है मिडिल लेयर, फिर आता है मिडिल लेयर, इंडोथीसियम, एपिडर्मिस। क्या बात क्लियर है? एक डायग्राम बी वाले में देख लीजिए तो जो सबसे अंदर अंदर है इसको कहते हैं माइक्रोस्पोर मदर सेल, जैसे माइक्रोस्पोर मदर सेल या फिर पॉलन ग्रेन मदर सेल। और इसके बाद आ जाती है ये देखिए टैपिटम, ये डेंस साइटोप्लाज्म से देखिए दिखा भी रखा है, ठीक, टैपिटम। फिर इसके बाद मिडिल लेयर, इंडोथीसियम और इपिड-, इपिडर्मिस, इस तरीके से ये मिडिल लेयर ना इंडी, इंडोडर्मिस और एपिडर्मिस के बीच में नहीं है, मिडिल लेयर जो ये टैपिटम है और इंडोथीसियम के बीच में है, यानी मिडिल लेयर, इंडोथीसियम और एपिडर्मिस ये अंदर से बाहर की तरफ मूव कर रहे हैं। और यहाँ पे दिखाया हुआ कि कैसे पॉलन ग्रेन जो Anther है वो रप्चर हो गया, डिसेंस हो गया एप्चर का, और यहाँ से पॉलन ग्रेन बाहर निकल रहे हैं। क्या बात क्लियर है? बस ये डायग्राम दिखा रखा है यहाँ पे। चलिए एक डायग्राम के बाद में बात कर रहा था, इसके बारे में देखिए, ये है tetrad, pollen grain tetrad, pollen grain tetrad. अच्छा ये कैसे बन रहा था? ये pollen grain, pollen grain mother cell, जैसे पीएमसी में जब मियोसिस हो रहा था तो ये बन रहा था पॉलन ग्रेन टेट्राड। अब ये डेवलप होते हैं, अब ऐसे चार चार बनेंगे, किसी एक के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं, इसका डेवलपमेंट हो रहा है। तो ये देखिए वैक्यूल और न्यूक्लियस दिखाया गया है। आगे चल के एसिमेट्रिक स्पिंडल बन जाते हैं, क्योंकि एक सेल को बड़ी बननी है, एक सेल को छोटा बनना है, इसी वजह से एसिमेट्रिक स्पिंडल बन जाता है इसमें। अब देखिए ये वेजिटेटिव सेल, वेजिटेटिव सेल देख रहे हैं इतना बड़ा है इसमें, ये वेजिटेटिव सेल है पूरा का पूरा। एक्चुअल में देखिए, एक्चुअल में है तो ये पूरा का पूरा वेजिटेटिव सेल है, तो ये पूरा का पूरा वेजिटेटिव सेल, लेकिन इसके अंदर ये छोटा सा जनरेटिव सेल फ्लोट कर रहा है। अरे क्या बात क्लियर है। इसी के बारे में हम लोग बात किए थे ना कि जो ये जनरेटिव सेल है ये स्मॉल है और फ्लोट करते रहता है कहाँ, वेजिटेटिव सेल के साइटोप्लाज्म में। अरे क्या बात क्लियर है। चलिए अब पॉलन ग्रेन से ही जुड़ी हुई कुछ और बातें कर लेते हैं, पॉलन ग्रेन से रिलेटेड कुछ और बातें कर लेते हैं। जैसे अगर 60% एंजियोस्पर्म की बात करें, pollen grain seeded in a two cell stage. क्या हम टू सेल स्टेज के पॉलन ग्रेन के बारे में भी हम बात कर रहे थे? कौन कौन से दो सेल थी? वेजिटेटिव और जनरेटिव सेल। ठीक, जनरेटिव मतलब जेनेसिस, जन्म देने वाली सेल, ठीक। और बाकी रेस्ट 40% में pollen grain shed in a three cell stage. Sir ये थ्री सेल स्टेज कैसे हो गया? चलिए अब आगे देखते हैं।
एक तो होता है वेजिटेटिव सेल नंबर वन, और वेज एक होता है जनरेटिव सेल, और ये जनरेटिव सेल ना आगे दो सेल में डिवाइड हो जाता है माइटोसिस के थ्रू। सर यहाँ माइटोसिस के थ्रू, क्योंकि जो ये सेल है पॉलन ग्रेन, अब इसकी पॉलन ग्रेन की पोलॉइडी एन हो चुकी है, एन हो चुकी है, तो ये भी जनरेटिव सेल की भी पोलॉइडी क्या होगी, एन ही होगी। वेजिटेटिव सेल की पोलॉइडी क्या होगी, एन ही होगी। अरे क्या बात क्लियर है, क्योंकि पॉलन ग्रेन की पोलॉइडी क्या हो चुकी है, एन हो चुकी है। अरे क्या बात क्लियर है। अब चलिए, तो अब देखिए यहां से जनरेटिव सेल की पोलॉइडी क्या हो गई, एन हो गई। तो अब इसी तरीके से माइटोसिस से, माइटोसिस के थ्रू जो ये सेल बन रही है इनकी भी पोलॉइडी क्या होगी, एन एन ये तो होगी। अरे क्या बात क्लियर हो रहा है, दो जो सेल बन गई इसकी भी पोलॉइडी क्या हो गई, एन हो गई। तो क्या है, दो सेल यहां और एक सेल ये वेजिटेटिव वाला, क्या ये थ्री सेल स्टेज है। तो इसी को कहते हैं कि पॉलन ग्रेन कुछ तो दो सेल स्टेज में ही सेडेड हो जाते हैं, कुछ थ्री सेल में। सर ये जो दो सेल में सेडेड हुए इनका क्या होगा आगे चल के? क्या हम लोग शुरू में बात किए थे डबल फर्टिलाइजेशन, तो मैं कह रहा हूं दो मेल गैम मेल जनरेटिव सेल या दो मेल गैमेटोफाइट रहेंगे या दो मेल गैमेट रहेंगे तभी तो आगे जाके डबल फर्टिलाइजेशन होगा। दो सेल को तो फर्टिलाइजेशन वहां एग और पोलर न्यूक्लियाई को फर्टिलाइज करना है। अरे क्या बात समझ में आ रही है? अरे आगे हम डिस्कस करेंगे सारी चीज़ों को। और जो ये सिक्सटी परसेंट एंजियोस्पर्म में जो टू सेल स्टेज में ना, तो ये जो सेल जब जाती है स्टिग्मा के ऊपर, तो जब ये स्टिग्मा पे लैंड करती है ना, तब वहाँ पे जो ये जनरेटिव सेल होती है वो तब जाके फिर से डिवाइड हो जाती है और दो मेल गैमेट बना लेती है और वो जाके आगे ट्रांसफर होते हैं पॉलन पॉलन ट्यूब के थ्रू। क्या बात क्लियर है? चलिए, जैसे some species of pollen grain, कुछ पॉलन ग्रेन, कुछ स्पीसीज के पॉलन ग्रेन क्या करते हैं, जैसे कुछ प्लांट हो गए उसमें कुछ स्पीसीज हो गए ना, वो एलर्जी काज कर देते हैं, उनसे एलर्जी होने लगती है। जैसे कि एग्जांपल एनसीईआरटी में दे रखा है पार्थेनियम कैरेट ग्रास। जैसे कि जो पार्थेनियम होता है ना, ये एक्चुअल में वीट के साथ में बाहर से एग्जॉटिक एग्जॉटिक ब्रीड थी जो वीट वगैरह की, उसके साथ ये आ गया था इंडिया में। अब ये एक्चुअल में कर क्या देता है, ये एलर्जी कॉज करता है, एलर्जी कॉज करता है और एलर्जी कॉज करने से एक क्रॉनिक डिसऑर्डर डेवलप कर देता है। क्रॉनिक मतलब होता है कि धीरे धीरे लंबे टाइम में होने वाला डिसऑर्डर, डिजीज होने वाला, जैसे अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, एलर्जी मतलब कहीं ना कहीं लंग्स से ब्रो और आपके इससे रिलेटेड क्या कहते हैं ट्रैकिया से रिलेटेड जितनी भी डिजीज वगैरह है वो उनके बारे में ये बात हो रहा है यहाँ पे। ये क्या कर देता है, एलर्जी कॉज कर देता है। कौन? Pollen grain. क्या बात क्लियर है? अब एक चीज़ और दे रखा है पॉलन ग्रेन के बारे में। पॉलन ग्रेन वायबिलिटी, जैसे पॉलन ग्रेन कितने टाइम तक जिंदा रह सकता है, ये किन किन चीज़ों पर डिपेंड करता है, उसके बारे में बात हो रहा है, ठीक है। तो इसके बारे में देखिए, may depend on temperature and humidity. Temperature का बड़ा रोल होता है, क्योंकि टेम्परेचर, टेम्परेचर अगर ज़्यादा होगा तो बिल्कुल बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेट हो जाएगा, बिल्कुल सूख जाएगा और उसमें उसका डेथ हो जाएगा पॉलन ग्रेन का। और ह्यूमिडिटी, अगर बाहर में नमी वगैरह बनी हुई है तब भी वो थोड़ा लंबे टाइम तक चला जाता है। और टेम्परेचर, क्योंकि क्रायो प्रिजर्वेशन भी तो टेम्परेचर से रिलेशन रखता है। क्रायो प्रिजर्वेशन जिसमें बहुत कम टेम्परेचर पे, माइनस में टेम्परेचर पे लाके, माइनस में जो टेम्परेचर है उसको लाके वहाँ पे जो पॉलन ग्रेन उसकी मेटाबॉलिक एक्टिविटी को रोक के या फिर बिल्कुल कम करके उसको स्टोर कर लिया जाता है, ताकि उसकी एनर्जी खत्म ना हो और वो लंबे टाइम तक जिंदा रह सके, वाइबल रह सके, जिंदा रह सके। क्या बात क्लियर है? तो पॉलन ग्रेन की वाइबिलिटी के बारे में बात करें तो ये वेरी करता है अलग अलग स्पीसीज के लिए। जैसे अगर सीरियल्स की बात करें, जैसे राइस और वीट की बात करें तो ये 30 मिनट तक, यानी पॉलन ग्रेन जब बना तो ये 30 मिनट के अंदर अंदर अगर किसी स्टिग्मा पे चला गया, किसमें, राइस में या फिर वीट में बात करें, तो वो क्या करेगा, फर्टिलाइजेशन हो जाएगा, नहीं तो फिर वो पॉलन ग्रेन बेकार हो गया। क्या बात क्लियर है? इसी तरीके से रोजेसी, लेग्यूमिनेसी और सोलेनेसी की बात करें तो कुछ मंथ तक इसके पॉलन ग्रेन जिंदा रह जाते हैं। अरे हम पॉलिनेशन वगैरह के बारे में अच्छे से बात करेंगे। पॉलिनेशन का सिर्फ इतना सा मतलब होता है ना कि पॉलन ग्रेन को स्टिग्मा तक पहुंचाना, पॉलिनेशन, सीधी सी बात है। ठीक, आगे हम बात करेंगे। एक है पॉलन बैंक, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। Store in a nitrogen liquid, और टेम्परेचर क्या होगा, minus one ninety six degree. Minus one ninety six degree पे नाइट्रोजन लिक्विड में किसी चीज़ को स्टोर कर किया जाता है तो उसकी क्या होती है, मेटाबॉलिक एक्टिविटी बिल्कुल स्लो हो जाती है और वो लंबे टाइम तक जिंदा रहता है। क्या बात क्लियर है? तो इसी तरीके से पॉलन ग्रेन को भी अगर ऐसे यूज कर लिया जाता है तो उसको हम पॉलन बैंक कहते हैं। जैसे सीड बैंक होते हैं उसी तरीके से पॉलन बैंक भी होता है। ठीक, जैसे कि गांव वगैरह में देखते नहीं है कि गाय भैंसों को सीमन, सीमन देने के लिए डॉक्टर्स बुलाए जाते हैं, तो जो वो सीमेंट ट्रांसफ़र करते हैं तो वो अलग तरीके का एक पाउच, एक बैग लिए रहते हैं, एक कंटेनर जैसा चीज़ लिए रहते हैं। उसमें देखेंगे तो थोड़ा सा गैस वगैरह बाहर निकलते रहती है, तो उसमें भी तो स्पर्म या सीमेंट को स्टोर करके रखा रहता है बहुत कम टेम्परेचर पे, ताकि उसकी जो मोटिलिटी है वो बिल्कुल कम रहे, वो अपना एनर्जी लॉस ना करे, क्योंकि उसको जो अपना परफॉर्मेंस दिखाना है, जो मोटिलिटी दिखानी है, वो जाके फैलोपियन ट्यूब में या फिर फर्टिलाइज होने में दिखाए, तो इस वजह से ऐसा किया जाता है। क्या बात क्लियर है? तो इस वजह से कि टेम्परेचर कम करके पॉलन ग्रेन को ज़्यादा लंबे टाइम तक ज़िंदा रखा जा सकता है। तो ये हो गई पॉलन ग्रेन से जुड़ी हुई बहुत सारी बातें। देखिए एक बार थोड़ा सा देख लीजिए कि हम लोग पॉलन ग्रेन से हम लोग इसमें मेल में क्या-क्या बात किए हुए हैं।
देख लीजिए, बस थोड़ा सा देख लीजिए, ये रिवाइज हो जाएगा आपका। ऐसे देखिए, स्टेमेन, माइक्रोस्पोरेंजियम और पॉलन ग्रेन के बारे में बात हो गया। सबसे पहले स्टेम, स्टेमेन की बात की, स्टेमेन से माइक्रोस्पोरेंजियम तक गए, माइक्रोस्पोरेंजिया के बारे में बात की, फिर माइक्रोस्पोरेंजिया से हम पॉलन ग्रेन के बारे में बात किए। क्या बात क्लियर है? और एक Anther कैसा होता है, बाइलोब्ड डाइथिकस, क्या बात क्लियर है? लेकिन एक पॉलन ग्रेन कैसा होता है, या तो टू सेल स्टेज वाला या तो थ्री सेल स्टेज वाला, ठीक। यही सारी। टैपिटम का फंक्शन नरिशमेंट प्रोवाइड करवाता था, क्या बात क्लियर है? और हमेशा गैमीट किससे बनते हैं, मियोसिस से बनते हैं। और जो पॉलन ग्रेन है उसके पास दो लेयर थी, एक था इंटाइन, एक था एक्साइन। एक्साइन के ऊपर था स्पोरोपोलेनिन जो कि मोस्ट रेजिस्टेंट ऑर्गेनिक मटेरियल था। और पॉलन ग्रेन में दो तरीके की सेल होती है, vegetative cell, generative cell. Generative cell आगे चल के दो में डिवाइड हो जाती है। क्या बात क्लियर है? यही सारी बातें हम किए थे बस। और पॉलन ग्रेन की वायबिलिटी वेरी करते रहती है, इसको ध्यान रख लीजिए। जो सीरियल्स होते हैं जैसे राइस और व्हीट, इसमें थर्टी मिनट, रोजेसी, लेग्यूमिनेसी, सोलेनेसी, कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनमें क्या होता है कुछ मंथ तक ये रहती, बनी रहती है वायबिलिटी। अब आइए हम बात करते हैं pistil, मेगास्पोरेंजियम या फिर एम्ब्रियोसेक, फीमेल गैमेटोफाइट के बारे में। बिल्कुल उसी तरीके से जैसे वहां पे स्टेमेन पढ़ रहे थे, यहाँ पे हम pistil पढ़ रहे हैं। जैसे वहां पे माइक्रोस्पोरेंजियम पढ़ रहे थे, यहाँ पे मेगास्पोरेंजियम पढ़ रहे हैं। मेगास्पोरेंजियम का ही दूसरा नाम ovule है। मेरा भरोसा करिए, सिर्फ इतना इस, यहाँ पे ना ये हेडिंग का नाम सिर्फ आप ध्यान रख लीजिए, बस काम हो जाएगा आपका। pistil, माइक्रोस्पोरेंजियम को ही ovule कहते हैं और एम्ब्रियोसेक, एम्ब्रियोसेक को फीमेल गैमेटोफाइट कहते हैं। मेल गैमेटोफाइट किसको कहते हैं? पॉलन ग्रेन को। लेकिन फीमेल गैमेटोफाइट किसको कहते हैं? एम्ब्रियोसेक को। हम आगे इन्हीं सारी चीजों के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। चलिए, गाइनोसियम फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है जो कि हम डिस्कस कर ही चुके हैं फ्लावर जब हम पढ़ रहे थे उसमें। मे कंसिस्ट सिंगल pistil, या तो एक pistil होगी या एक से ज्यादा pistil होगी। अगर एक pistil है तो उसको कहते हैं मोनोकार्पेलरी। मोनो मतलब एक होता है, एक है अकेला। क्या बात क्लियर हो गया? अच्छा, मोर देन वन pistil है तो उसको मल्टी कार्पेलरी कहेंगे। मल्टी कार्पेलरी अगर बहुत सारे हैं तो या तो वो फ्यूज हो सकते हैं, जैसे ये देखिए, जैसे मान लेते हैं ये कोई pistil है, ये कोई और एक pistil है दूसरा, ठीक है। अगर ये आपस में फ्यूज हो गए हैं, आपस में जुड़ गए हैं, जैसे मान लीजिए अभी तो ये फ्यूज नहीं हुए हैं तो ये फ्री हैं। अगर ये फ्री हैं, एक ही फ्लावर के अंदर हैं और ये एक ही फ्लावर के अंदर है ऐसे समझिए, और ये जुड़े नहीं हैं तो इसको हम कहेंगे फ्री, मतलब एपोकार्पस, अलग अलग, ए फॉर अलग अलग, ए फॉर एपोकार्पस। क्या बात क्लियर है? जैसे और अगर ये फ्यूज हो गए, जैसे मान लेते हैं ऐसे देखिए, ये एक है और इसी से दूसरा जुड़ गया, मतलब आपस में ये दोनों जुड़े हुए हैं, तो इसको हम कहते हैं फ्यूज या फिर सिन कॉर्पस। सिन कॉर्पस मतलब साथ साथ। अब इनके एग्जाम्पल वगैरह के बारे में बात कर ले रहे हैं। जैसे देखिए सिन कॉर्पस का एग्जाम्पल है पेपेवर और एपोकार्पस का एग्जाम्पल है माइकेलिया। लेकिन अगर नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो सिन कार्पस के तीन एग्जाम्पल याद करिए, टोमेटो, मस्टर्ड और पेपेवर। कौन कौन से, यहीं पे साइड में हल्का सा लिख देता हूं, टोमेटो और मस्टर्ड। इसको याद करने का क्या तरीका है, सनी के टमाटर जैसे मस्त पैर, टमाटर मतलब टोमेटो, मस्टर्ड, पैर, पेपेवर, ठीक है। और एपोकार्पस के एग्जाम्पल, अच्छा ये जो पिंक कलर का लिखा हूं, पता है ये एग्जाम्पल कहाँ दे रखा है, क्लास इलेवेंथ के एनसीईआरटी में दे रखा है। लेकिन बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से उतना इंपॉर्टेंट तो नहीं, लेकिन नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से तो इंपॉर्टेंट है ना। और एपोकार्पस की बात करें तो माइकेलिया, ठीक, लोटस, रोज, इसका, इसको कैसे ध्यान रखेंगे, आपका रोज लोटस मैं क्यों लिया, मतलब आपके जो इतने सारे फ्लावर्स हैं मैं क्यों लूंगा, तो रोज लोटस मैं क्यों लिया, आपका रोज लोटस मैं क्यों लिया, ठीक है। इस तरीके से माइकेलिया, ठीक, ऐसे ध्यान रख लेंगे आप। जो भी निमोनिक्स बनाना है बनाइए, इसको याद करिए जैसे भी करना है। अब चलिए, अब हम मेन फोकस करते हैं pistil पे। इस हेडिंग का पार्ट है पहला है ना pistil. Pistil के तीन पार्ट होते हैं, जैसे, जैसे स्टेमन के कितने पार्ट थे, दो पार्ट, फिलामेंट और Anther. इसी तरीके से pistil के तीन पार्ट होते हैं, पहला स्टिग्मा, दूसरा स्टाइल, तीसरा ओवरी। क्या बात क्लियर है? अब इनके थोड़े थोड़े फंक्शन ध्यान रखिए ताकि एक पिक्चर आपके ब्रेन में बनती जाए। जैसे बता रहा हूं ना, सिर्फ ध्यान से सुनते जाइए, मजा आ जाएगा आपको। जैसे स्टिग्मा होता है landing platform of pollen grain, यहीं पे पॉलिनेशन जब होगा तो पॉलन ग्रेन आके लैंड करेगा, पहली बार अप्रोच करेगा जब pistil को पॉलन ग्रेन, तो वो स्टिग्मा पे आके रुकेगा। स्टाइल इलोंगेटेड सिलेंडर पार्ट होता है जिसके थ्रू पॉलन ट्यूब ग्रो करेगा और धीरे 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 फीमेल गैमेटोफाइट एम्ब्रियो सैक के पास पहुंचेगा। Ovary the basal bulge part of a pistil, pistil का सबसे बेसल निचला, निचला हिस्सा, बेस वाला हिस्सा होता है जो कि थोड़ा सा फुला होता है, उसको हम ओवरी कहते हैं। अब ओवरी के अंदर देखिए क्या क्या चीजें होती हैं। इनसाइड ओवरी ओवेरियन कैविटी होती है जिसको लॉक्यूल कहते हैं, प्लेसेंटा होता है और मेगास्पोरेंजिया जिसको ovule कहते हैं। देखिए हेडिंग की दूसरी बात आ गई। अब हेडिंग में एक pistil था, एक मेगास्पोरेंजियम था, यानी pistil में ओवरी के अंदर मेगास्पोरेंजिया होता है जिसको हम ovule कहते हैं। अरे क्या बात क्लियर हो गई, ovule कहते हैं। अगर एक ovule है एक ओवरी के अंदर तो जैसे ऐसे समझिए कि अगर बहुत सारे ओवरी ऐसी होंगी pistil में जिसमें एक ओवरी में एक ही ovule होगा और कई बार एक ही ओवरी में बहुत सारे ovule होंगे। मैं अभी आपको एक इन्फॉर्मेशन देता हूँ, ओवरी आगे चल के फ्रूट बनाती है। जब फर्टिलाइजेशन होगा, पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट जब हम पढ़ेंगे तो ओवरी आगे चल के फ्रूट बनाएगी और ovule आगे चल के सीड बनाएगा। तो ओवरी अगर आगे चल के फ्रूट बना रही है और ovule सीड बना रहा है, तो ऐसे क्यों ना समझ लें कि अगर कोई फ्रूट है, अगर उसके अंदर एक सीड मिला तो हम ऐसे बोल दें ना कि उसकी ओवरी में एक ही ovule रहा होगा। लेकिन अगर किसी फ्रूट में बहुत सारे सीड मिले तो हम ऐसे बोल दें ना कि ओवरी में बहुत सारे ovule रहे होंगे। बस वही तो बात है। क्या एक वीट पूरा का पूरा फ्रूट होता है, तो एक वीट में तो एक ही होता है ना, एक गेहूं में। पैडी की बात कर लें और मैंगो की बात कर लें, मैंगो से थोड़ा आपको समझ में आएगा। क्या जो मैंगो का प्लांट होता है ना, आप लोग देखें जो मैंगो का प्लांट होता है, एक फ्रूट में एक ही तो होता है ना बीज, एक ही सीड होता है ना, तो उसी को तो कह रहे हैं कि एक ही ovule रहा होगा तभी तो एक सीड बना। लेकिन अगर एक ओवरी के अंदर बहुत सारे ovule की बात करें तो एग्जाम्पल जैसे पपाया, पपीता वगैरह जब आप खाते हैं ना तो उसमें देखते नहीं बहुत सारे सीड होते हैं। वाटरमेलन में भी बहुत सारे सीड होते हैं। एक ऑर्किड एग्जाम्पल याद कर लिए, ऑर्किड में भी बहुत सारे सीड होते हैं। ऑर्किड को आपको इकोलॉजी वगैरह में भी दे रखा है। क्या बात क्लियर है? अब चलिए, अब थोड़ा सा इसका फिगर देख लीजिए, बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसको ऐसे देखिए तो जैसे देखिए, सबसे पहले ये pistil का फिगर है, ये पहला वाला pistil है, इसमें स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी है, और नीचे वाला पार्ट जिसपे ओवरी प्रेजेंट होती है उसको हम थैलेमस कहते हैं। ठीक, अब ये अगर बहुत सारे pistil हैं और ये आपस में फ्यूज हो गए, देखिए बी वाले फिगर में ये आपस में फ्यूज हो चुके हैं, ये फ्यूज हो गए हैं, आपस में जा जाके जुड़ गए हैं। ये स्टिग्मा देख रहे हैं आपस में जाके सबका जुड़ गया, तो इसको कहते हैं सिन कॉर्पस ओवरी। सिन कॉर्पस पढ़े थे ना जो साथ साथ हो जाए। लेकिन और देखिए यहाँ पे कार्पल, कार्पेल बिल्कुल अलग अलग है, और गाइनोसियम था ना pistil, कार्पेल उसी को कह रहे हैं pistil कोई। अब ये कार्पेल हो गया अलग अलग, ये अलग अलग वाला फिगर दिखा दिया गया। अब उसके बाद क्या देखना है, ये जो लास्ट वाला फिगर दिखा, देखिए ये लास्ट वाला ही बहुत इंपॉर्टेंट है, a diagrammatic view of a typical anatropous ovule, यानी ये ovule का फिगर है लेकिन एनाट्रोपस ovule, ovule का भी बहुत सारा क्लासिफिकेशन है, उतना नहीं पढ़ना है, एनसीईआरटी में जितना दे रखा उतना पढ़ना है। इन्वर्टेड ovule, उल्टा ovule होता है, जैसे इसमें देख लीजिए। अब इसमें कुछ कुछ बातें हम करेंगे। इस ovule को ऐसे देख लीजिए, अभी उस ovule के पास मैं दोबारा आऊंगा, हल्का सा थोड़ा सा आपको पढ़ा के फिर आऊंगा। देखिए दूसरा पहले ये ovule के बारे में यहाँ से थोड़ा सा पढ़ लीजिए, फिर उसके बाद से मैं इस फिगर को आपको बताऊंगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखिए एक ovule में बहुत सारे पॉइंट होते हैं, जैसे ovule किससे मिलके बना होता है, इसको देखिए, हाइलम है, फ्यूनिकल है, माइक्रोपाइल है, माइक्रोपाइलर पोल है, आउटर टेगुमेंट, इंटर इंटरटेगुमेंट है, न्यूसिलस है, एम्ब्रियो सैक है जिसको फीमेल गैमेटोफाइट कहते हैं, चैलाजल पोल है।
अरे क्या बात समझ में आ रही है? दो तो इसमें पोल है, माइक्रोपाइलर पोल और चैलाजल पोल, इतने सारे नाम है ना। अब इनके बारे में थोड़ा थोड़ा ध्यान दीजिए। जैसे ovule की बात, ovule के बारे में बात करें, इसी को तो मेगास्पोरेंजिया कहते हैं। ovule में जो फ्यूनिकल होता है ये ovule को अटैच करता है किससे? प्लेसेंटा से। फ्यूनिकल का क्या काम होता है? ovule को प्लेसेंटा से अटैच करता है, क्योंकि ओवरी के अंदर ओवेरियन कैविटी, प्लेसेंटा और ovule ये सारी चीजें मिलती हैं ना, तो उसमें प्लेसेंटा से ovule को अटैच करता है कौन? फ्यूनिकल। हाइलम, हाइलम एक जगह होती है जहां ovule फ्यूनिकल से जुड़ रहा है, तो region ovule fuse with funicle. Integument, integument क्या होती है? एक प्रोटेक्टिव कवरिंग होती है ovule को जो प्रोटेक्ट करके रखता है। Ovule has a one और टू प्रोटेक्टिव इन्वेलप रैपर जो कि ovule को कवर करके रखे। इनसर्कल द न्यूसेलस, न्यूसेलस को कवर करता है। न्यूसेलस एक सेल होती है, एक बहुत सारी सेल्स होती है उनको न्यूसेलस कहते हैं। अभी हम बात करेंगे न्यूसेलस के बारे में, ठीक। तो वो क्या करता है, उसको कवर करके रखता है। इसी तरीके से माइक्रोपाइल, माइक्रोपाइल क्या होता है? स्मॉल ओपनिंग होती है जहां पे इंटेगुमेंट एब्सेंट होता है, स्मॉल ओपनिंग ऑन इंटेगुमेंट। तो जो इंटेगुमेंट है जहां पे इंटेगुमेंट एब्सेंट होगा उसी को माइक्रोपाइल बोल देंगे। इसी तरीके से चैलाजा होता है, बेसल पार्ट ऑफ ovule, यानी ovule का जो बेसल पार्ट है उसको क्या कहते हैं? चैलाजा कहते हैं। Opposite to the micropylar end, यानी माइक्रोपाइल और चैलाजा हमेशा एक दूसरे के अपोजिट होंगे। यही इस चैप्टर में बिल्कुल ध्यान रखना है, मतलब इस टॉपिक में इस चीज को ज्यादा से ज्यादा ध्यान रखना है कि चैलाजा और माइक्रोपाइलर एंड बिल्कुल अपोजिट होते हैं, और मैक्सिमम जो काम होंगे ना वो माइक्रोपाइलर एंड पर ही होंगे। मैक्सिमम जो काम होंगे मतलब इससे रिलेटेड जो ovule से रिलेटेड है अभी मैं बताऊंगा। अब देखिए, अब एम्ब्रियोसैक के बारे में बात कर रहे हैं। फीमेल गैमेटोफाइट, एम्ब्रियोसैक को फीमेल गैमेटोफाइट कहते हैं ना, ovule के अंदर ही मिलता है। होता क्या है, cell of the nucellus have abundant reserve food material. जो न्यूसेलस के सेल होते हैं ना, इनके पास खूब सारा मटेरियल प्रेजेंट होता है, और वो क्या करते हैं कि इसी में से एक सेल डेवलप होता है और डेवलप होके क्या बना लेता है, एम्ब्रियोसैक बना लेता है। यानी कि न्यूसेलस के सेल ही डेवलप होके क्या बनाते हैं, एम्ब्रियोसैक बनाते हैं। जिस तरीके से स्पोरोजीनस टिश्यू डेवलप होके पीएमसी, अरे स्पोरोजीनस टिश्यू ही तो क्या था, पीएमसी था ना, पॉलन ग्रेन मदर सेल था, और वही डेवलप होके माइक्रोस्पोर टेट्राड बना रहा था। इसी तरीके से न्यूसेलस का सेल ही डेवलप होके क्या बना रहा है, एम्ब्रियोसैक बना रहा है, फीमेल गैमेटोफाइट बना रहा है। वहां पे पॉलन ग्रेन बन रहा था मेल गैमेटोफाइट, यहाँ पे फीमेल गैमेटोफाइट। वहां पे मेल गैमेटोफाइट यानी पॉलन ग्रेन को कौन बनाता था, स्पोरोजीनस टिश्यू बनाता था, यहाँ पे न्यूसेलस सेल बना रहा है। अरे क्या बात समझ में आ रही है? तो अब आके यहाँ पे देख लीजिए, ये देखिए ovule का डायग्राम, ये इसके बाद से प्लेसेंटा चालू हो जाएगा, इधर प्लेसेंटा है। अब ये फ्यूनिकल, फ्यूनिकल वो जगह है जहां से ovule, ये पूरा पूरा ovule है, ये पार्ट इसके, ये देखिए ovule वाला ये पूरा का पूरा, पूरा का पूरा पार्ट है। अब ovule और उधर प्लेसेंटा होगा, ये इसको कौन जोड़ता है, फ्यूनिकल। और ये ज, जो जगह है, देखिए ये जो जगह है, ये वाला पॉइंट जहां पे ये जुड़ रहे हैं, इसको हम हाइलम कहते हैं। अब ये माइक्रोपाइलर इंड हो गया, ये माइक्रोपाइलर जहां पे इंटेगुमेंट देखिए एब्सेंट है ना, ये इनर इंटेगुमेंट है और ये आउटर इंटेगुमेंट है, ठीक, ये प्रोटेक्टिव लेयर है। ये देखिए ये अंदर यहीं पे खूब सारे सेल्स प्रेजेंट होंगे, इसको हम क्या कहते हैं, न्यूसेलस कहते हैं। अरे क्या बात क्लियर हो रही है। और इसके बाद आता है एम्ब्रियो सैक, ये रहा एम्ब्रियो सैक। आगे की कहानी इसी पे चलने वाली है। ये देखिए ये पिंक कलर का इसको बना देता हूँ, आगे की कहानी इसी पे चलने वाली, क्योंकि यही क्या है, फीमेल गैमेटोफाइट है। क्या बात क्लियर है। और इसके अपोजिट में चलाजल पोल होता है, इसी तरीके से माइक्रोपाइलर पोल इधर होता है। क्या बात क्लियर है। आगे आगे चीज़ों को जब समझाया जाएगा तो आपको और अच्छे से चीज़ें समझ में आएंगी। आखिर एक्चुअल में एग्जैक्ट लोकेशन अभी क्या है, अभी जो चीज़ें हम पढ़ रहे हैं हम हैं कहाँ, एक्चुअल में हम pistil में स्टिग्मा से स्टाइल से होते हुए ओवरी में पहुंच गए, ओवरी के अंदर ovule में पहुंच चुके हैं हम। ovule के अंदर एम्ब्रियो सैक होता है, फीमेल गैमेटोफाइट होता है, उसके बारे में अब बातें हो रही हैं। क्या बात क्लियर है। चलिए तो देख लीजिए अब। अब हम बात करेंगे megasporogenesis. जैसे माइक्रोस्पोरोजेनेसिस की बात हुई तो उसी तरीके से megasporogenesis. इसमें मेगास्पोर मदर सेल, वहां पे कौन सा था, पॉलन ग्रेन मदर सेल, तो megasporogenesis होगा, मतलब मियोटिक डिवीजन यहां पे भी होगा टू एन से, जैसे ये टू एन है तो ये क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा। तो एक मेगास्पोर मदर सेल से चार मेगास्पोर बनेंगे, मेगास्पोर मदर से उसके बच्चे ही तो बनेंगे ना, तो चार मेगास्पोर बनेंगे। तो single megaspore father mother are form four megaspore. अब उसके बाद से इसमें से थ्री डी जनरेट हो जाते हैं। ये जो थ्री डी जनरेट होते हैं ना, ये चैलाजल वाले की तरफ से होते हैं, यानी कि एक जो डेवलप होता है ना वो माइक्रोपाइलर साइड वाला होता है, ठीक है। तो जो ये मेगास्पोर एक्चुअल में ये सारा काम जो ये मेगास्पोर बनी रहे ना, ये माइक्रोपाइलर एंड पे ही बनते हैं। लेकिन मैं रिस्पेक्ट में, अगर उसके रिस्पेक्ट में बात करूँ ना, तो जो माइक्रोपाइलर एंड वाला होता है ना वही सिर्फ बचता है, इसमें से थ्री डी जनरेट हो जाते हैं। क्या पॉलन ग्रेन में ऐसा हुआ था क्या? नहीं, माइक्रोस्पोर टेट्राड बना था और टेट्राड से एक, एक पॉलन ग्रेन मदर सेल से चार चार पॉलन ग्रेन बन गए थे, लेकिन यहाँ पे एक मेगास्पोर मदर सेल से एक ही एम्ब्रियो सैक बनेगा, क्योंकि चार बनने के बाद थ्री तो डी जनरेट हो गए और एक मेगास्पोर जो बचा उसी को कहते हैं फंक्शनल मेगास्पोर, क्योंकि जो फंक्शनल होगा उसी को, जो काम करेगा आगे हमारे काम की चीज उसी को तो फंक्शनल कहेंगे। यही आगे डेवलप होकर क्या बना लेता है, एम्ब्रियो सैक। यानी एक मेगास्पोर आगे चल के क्या बनेगा, क्या बना लेगा, एम्ब्रियो सैक बना लेगा। क्या बात क्लियर है? ठीक है। अब देखिए तो फॉर्मेशन ऑफ एम्ब्रियो सैक, आखिर में एम्ब्रियो सैक कैसे बनता है? एम्ब्रियो सैक मतलब फीमेल गैमेटोफाइट, फीमेल गैमेटोफाइट। अच्छा, अब ये देखिए तो इधर वाला देखिए राइट साइड में फंक्शनल मेगास्पोर, जो फंक्शनल मेगास्पोर एक बचा ना, इसमें लगातार न्यूक्लियर डिवीजन चालू हो जाएगा, न्यूक्लियर डिवीजन होगा कंटिन्यूअस। तो एक न्यूक्लियस से दो न्यूक्लियस, दो से चार न्यूक्लियस, चार से आठ न्यूक्लियस, यानी टू से फोर, फोर से एट, तो एट न्यूक्लिएटेड स्टेज यहाँ पे आ जाएगी। तो एट न्यूक्लिएटेड स्टेज आने के बाद से अब वो एम्ब्रियो सैक का फॉर्मेशन होने लगेगा। जैसे देखिए अब इधर देखिए तो functional megaspore divide mitotically to form two nuclei. Mitotically क्यों? क्योंकि ये ऑलरेडी यन बन चुका है ना, यन का अब तो और मियोसिस तो होगा नहीं, तो इसी वजह से two nucleated embryo sac stage आ जाएगी, यानी एम्ब्रियो सैक तो बन चुका है, अब वो कैसा है, टू न्यूक्लिएटेड वाला है। फिर माइटोटिक न्यूक्लियर डिवीजन होगा तो दो से चार, फोर न्यूक्लिएटेड एम्ब्रियो सैक, फिर माइटोटिक न्यूक्लियर डिवीजन। ध्यान दीजिएगा न्यूक्लियर डिवीजन की बात हो रही है, सिर्फ न्यूक्लियस डिवाइड हो रहे हैं, तो एट न्यूक्लिएटेड एम्ब्रियो सैक। अरे यही एक्चुअल में देखा जाए तो ये एट न्यूक्लिएटेड स्टेज जो आई ना, यही मेन है। अब इसमें से इसी को हम कहते हैं कि मैच्योर एम्ब्रियो सैक। क्या बात क्लियर है, जिसमें आठ न्यूक्लियस हो। अब इस, इसमें थोड़े से और मॉडिफिकेशन होंगे। किस तरीके का मॉडिफिकेशन सर? जैसे एट न्यूक्लिएटेड स्टेज में से जो सिक्स न्यूक्लियाई होंगी ये तीन तीन का ग्रुप बना लेंगी, और जो दो न्यूक्लियाई होंगी वो बिल्कुल सेंटर में प्रेजेंट रहेंगे। थोड़ा सा एक डायग्राम है उसको देख लीजिए ना, तब आपको समझ में आएगा अच्छे से। जैसे देखिए ये फंक्शनल मेगास्पोर है जो दिखा रहा हूँ, ये देखिए, सिर्फ ये देखिए और कुछ मत देखिए। ये फंक्शनल मेगास्पोर है, इसमें न्यूक्लियस डिवाइड होना स्टार्ट किया और अपोजिट पोल की तरफ गए, और अपोजिट पोल पे फिर अपना अपना डिवीजन किए। एक न्यूक्लियस से दो दो न्यूक्लियस बने, दो से चार चार बने, मतलब सिंगल न्यूक्लियस डिवाइड होके two nuclear two new, two nucleus का फॉर्मेशन करता है, और ये सिंगल सिंगल फिर न्यूक्लियस आगे डिवाइड होके टू यहाँ पे और टू यहाँ पे, फिर ये दो आगे चल के फोर यहाँ पे और फोर यहाँ पे, क्या एट न्यूक्लिएटेड स्टेज यहाँ पे आ गई। तो इसी तरीके से न्यूक्लियर का बार बार डिवीजन होता है। अब आगे देखिए होगा क्या, अब ये जब डिवीजन हो चुका तो अब ये क्या करेंगे, जो उसमें से सिक्स न्यूक्लियाई है ना, ये सराउंडेड हो जाएंगी, इसमें से थ्री थ्री तरीके के मतलब बंच बनाएंगे, गुच्छे बनाएंगे और वो आपस में सेल वॉल का फॉर्मेशन करके अलग अलग सेल बना लेंगे। जैसे six nuclei surrounded by the cell wall, जैसे यहाँ पे दिया हुआ ना, surrounded by the cell wall and organise into the cell. Six तो सेल वॉल बना के अलग अलग सेल बना लेंगे और दो न्यूक्लियाई जो प्रेजेंट होंगे वो सेंट्रल सेल में वैसे ही पड़ी रह जाएंगी, क्योंकि इनिशियली टाइम में एक सेल तो होगा ही ना। तो पोलर न्यूक्लियाई Situated below the egg apparatus in the large central cell. देखिए इसके लिए एक बात आ गई, situated below the egg apparatus. अब इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। देखिए three cell are grouped together, किसके बारे में बात हो रहा है? जो ये सिक्स न्यूक्लियाई थी ना, ये सिक्स अब ये थ्री थ्री सेल्स का एक ग्रुप बना लेती हैं। तो एट माइक्रोपाइलर एंड पे एग एपरेटस, एग एपरेटस का फॉर्मेशन कहाँ होता है? माइक्रोपाइलर। मैं बोला ना माइक्रोपाइलर एंड पे ही सारा काम होगा। एग एपरेटस यही तो हमारे काम की चीज़ है, क्योंकि यहीं से तो एग मिलेगा। तो जो यहाँ पे थ्री सेल्स है ना, वो आगे चल के देखिए कैसे बटी हुई हैं। टू सिनर्जिड सेल्स का फॉर्मेशन करती हैं और जो सिंगल सेल होता है वो एक का फॉर्मेशन करता है। क्या थ्री सेल हो गए यहाँ पे? टू सेल सिनर्जिड सेल और सिंगल वन से एक सेल में का फॉर्मेशन होता है। और जो सिनर्जिड सेल है ना, इसमें एक स्पेशल सेलुलर थिकनिंग मिलती है, सॉरी स्पेशल सेलुलर थिकनिंग होती है जिसको हम फिलीफॉर्म अपरेटस कह देते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि फिलीफॉर्म अपरेटस ही पॉलन ग्रेन को गाइड करता है कि आ जाओ यहीं पे सिनर्जिड है, यहीं से वो पॉलन, पॉलन ट्यूब अंदर की तरफ मूव करता है। कहाँ पे? एम्ब्रियो सैक के अंदर, ठीक है। Play an important role in a guide, guiding the pollen tube into the synergid cell, into the synergid cell. अरे क्या बात क्लियर हो रही है, ठीक। अब ये चीजें अभी थोड़ा सा आपको फील भी कराऊंगा, थोड़ा सा दिखाऊंगा कि आखिर, अच्छा चलिए ovule को थोड़ा सा देख लीजिए। क्या यहाँ पे माइक्रोपाइल जहां पे जगह छोड़ दी गई थी इंटीग्यूमेंट वाली कि पॉलन ट्यूब यहीं से तो इंटर करेगा, तो पहले से ही सारा कुछ व्यवस्था बना के रखा गया है, अच्छी से चीज़ों को अरेंज करके रखा गया है, ठीक। अब देखिए सिक्स न्यूक्लियाई में से तीन का तो काम हो गया, जो थ्री, थ्री सेल मतलब वो आपस में ग्रुप बना के क्या कर ली, अलग तरीके का एक एपरेटस बना ली जिसको हम एग एपरेटस कहते हैं। और बाकी जो तीन सेल बच गई, three cell group together at a chalazal end और बनाते हैं एंटीपोडल सेल। एंटीपोडल सेल का बहुत ज़्यादा ऐसे कुछ फंक्शन वगैरह है नहीं, और इस वजह से इसको सिर्फ आपको ध्यान रख लेना है कि बाकी जो तीन सेल हैं वो चैलाजल एंड पे एंटीपोडल सेल का फॉर्मेशन कर लेते हैं। क्या बात क्लियर है? अब हम बात करते हैं a typical angiosperm embryo sac at a maturity. जब वो मैच्योर हो गया तब वो कैसा होगा? देखिए एट न्यूक्लिएटेड सेवन सेल होगा। कैसे, थोड़ा सा ध्यान दीजिए। जैसे मैं ऐसे बात कर रहा हूं कि जब ये सेल बना था तो इसमें कंटिन्यूअस न्यूक्लियर डिवीजन हो रहे थे, तो थ्री न्यूक्लियाई तो यहाँ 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 और दो न्यूक्लियाई जिनको पोलर न्यूक्लियाई बोलते हैं ऐसे। फिर सेल वॉल का डेवलपमेंट होने लगा, तो एक सेल वॉल यहाँ बन गया, एक सेल वॉल यहाँ बन गया, एक सेल वॉल यहाँ, थ्री सेल बन गए। मान लेते हैं ये एग एपरेटस का फॉर्मेशन हो गया, एग एपरेटस बन गया। और फिर यहाँ पे एक सेल वॉल, यहाँ पे एक सेल वॉल, यहाँ पे, इसको कहते हैं एंटीपोडल सेल, एंटीपोडल बन गया। और ये पूरा का पूरा एक सेल तो है ही ना, ये भी तो एक पूरा का पूरा सेल है, तो ये लार्ज सेंट्रल सेल है, इसी में पोलर न्यूक्लियाई प्रेजेंट है। अरे क्या बात समझ में आई, तो ऐसा ही तो होगा। तो कितने सेल हो गए, सात सेल हो गए। देखिए एक दो, ऐसे एक दो तीन चार पाँच छः, और एक ये बड़ा वाला सेवन सेल, लेकिन एट न्यूक्लिएटेड, आठ न्यूक्लियस बने ना, तो एट न्यूक्लिएटेड। तो एक मैच्योर एंजियोस्पर्म में जो एम्ब्रियो सैक होता है वो कैसा होता है, सेवन सेल एट न्यूक्लिएटेड। इसी तरीके से पॉलन ग्रेन कैसा था, या तो टू सेल्ड वाला या तो थ्री सेल वाला, एक वेजिटेटिव और एक था जनरेटिव सेल, और आगे जनरेटिव सेल चल के दो में डिवाइड हो रहा था। पॉलन ग्रेन की बात हो रही है। चलिए अब यहाँ पे इसको देख लीजिए तो एक्चुअल में हुआ क्या। देखिए ये माइक्रोपाइलर एंड है ना, यहीं से न्यूसेलस की सेल है, न्यूसेलस की कोई एक सेल में मॉडिफिकेशन हो जाता है और मेगास्पोर मदर सेल में कन्वर्ट हो जाती है, एमएमसी में कन्वर्ट हो जाती है। क्या बात क्लियर है, ये एमएमसी में कन्वर्ट हो जाती है मेगास्पोर मदर सेल में। अब माइक्रोपाइलर एंड पे जो ये न्यूसेलस था, अब ये मेगास्पोर मदर सेल डिवीजन करना स्टार्ट करती है, तो पहले मेगास्पोर डायाड बना लेती है, दो सेल बन गए, फिर मेगास्पोर टेट्राड बन जाता है, चार चार सेल बन गए। और माइक्रोपाइलर एंड पे ध्यान से देखिएगा, इसमें ये जो तीन सेल है ना, ये डी जनरेट हो जाएंगे, डी जनरेट हो जाएंगे, ये एक ही सेल डेवलप होगा। क्या बात क्लियर है? और डेवलप होकर क्या बनाएगा, फंक्शनल मेगास्पोर बनाएगा। क्या बात समझ में आ रही है? यहां से वो सारी चीजें समझ में आ रही है। अब ये क्या बना लिया, फंक्शनल मेगास्पोर बना लिया। और यहाँ पे देखिए दिखाया भी गया है। अब ये फंक्शनल मेगास्पोर, अब इसका डेवलपमेंट आगे कैसे होगा, ये जो फंक्शनल मेगास्पोर है यहाँ से न्यूक्लियस में ऐसे डिवाइड होते होते एट न्यूक्लिएटेड स्टेज आ जाएगी और सब पे सेल बन जाएगा। देखिए ये सिनर्जिड सेल और एग क्या एक साथ है, इसी को एग एपरेटस कहते हैं। और कहाँ है ये, माइक्रोपाइलर एंड की तरफ। क्या इसी वजह से बोला गया था कि जो ये पोलर न्यूक्लियाई है सेंट्रल, ये एग एपरेटस के बिलो होती है, नीचे होती है। तो क्योंकि चैलाजल एंड बेसल वाला पार्ट है तो माइक्रोपाइलर एंड वाला टॉप वाला पार्ट होगा बिल्कुल। और ये सेंट्रल सेल है बीच वाली, और ये टू पोलर न्यूक्लियाई यहाँ पे प्रेजेंट है, और ये एंटीपोडल सेल है लास्ट में चैलाजल एंड की तरफ। अब देखिए ये जो डायग्राम है उल्टा एनसीईआरटी में दे रखा है, अपोजिट दे रखा है, क्योंकि चैलाजल एंड, चैलाजल एंड को ऊपर दिखा रखा है, तो एंटीपो, इससे आप परेशान मत होइए, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। देखिए ये एंटीपोडल सेल है, अब आपने माइक्रोपाइलर एंड वाले से सारा सारा काम है। ये फिलीफॉर्म ऑपरेटर्स क्या था, सिनर्जिड सेल में स्पेशल सेलुलर जो थिकनिंग हो जाती है उसी को फिलीफॉर्म ऑपरेटर्स कहते हैं। यहीं से पॉलन ग्रेन, पॉलन ट्यूब आके इंटर होगा, पॉलन ट्यूब यहीं से इंटर करेगा।
ठीक, तो फिलीफॉर्म अपरेटस और यहाँ पे सिनर्जिड सेल है, इसी से फिलीफॉर्म अपरेटस जुड़ा होता है। और एक सेल देखिए यहाँ पे है, और ये फिर सेंट्रल सेल बन गई, दो पोलर न्यूक्लियाई है। क्या बात क्लियर है? बस, अरे यहाँ तक चीज़ें समझ में आ रही है ना? अच्छा, तो देखिए बहुत सारी चीज़ें हम पढ़े ही नहीं है, बहुत सारी चीज़ें थोड़ी ना थी, बस क्या था, कुछ ही काम काम की चीज़ें हम पढ़े हैं। अच्छा, इसके आगे का जो पार्ट है पॉलिनेशन। अच्छा, इसके आगे हम क्या डिस्कस करने वाले हैं? पॉलिनेशन, फिर डबल फर्टिलाइजेशन, पोस्ट फर्टिलाइजेशन, फिर एपोमिक्सिस वगैरह, कुछ इस तरीके की चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं, पॉलीएम्ब्रियोनिक कंडीशन वगैरह, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। ये टॉपिक हमारा अगले वीडियो में होने वाला है। क्या बात क्लियर है? तो अभी के लिए सिर्फ इतना ही रखते हैं। देखिए इसमें कुछ हम बहुत बड़ी-बड़ी चीज़ें नहीं पढ़े हैं, एक दो मिनट में सारी चीज़ों को रिवाइज कर लेते हैं। चलिए आइए ध्यान से देखिए। अगर हम बात करें फ्लावर के बारे में, तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करने के लिए फ्लावर वो ऑर्गन है प्लांट का जहाँ पे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। प्री फर्टिलाइजेशन में क्या स्ट्रक्चर है और क्या इवेंट्स है उसके बारे में बात की। Androecium, gynoecium, androecium male reproductive part, gynoecium female reproductive part. Stamen के बारे में बात की, Anther बाइलोब्ड डाइथिकस, और फिर जो माइक्रोस्पोरेंजिया होती है वो कॉर्नर पे लोकेटेड होती है, फोर माइक्रोस्पोरेंजिया होती है, उसके अंदर स्पोरोजिनस टिश्यू भरे होते हैं, उसी से आगे चल के पॉलन ग्रेन वगैरह का फॉर्मेशन होता है। टैपिटम नरिशमेंट प्रोवाइड करवाता है। मिडिल लेयर इंडोथीसियम एपिडर्मिस का फंक्शन प्रोटेक्शन और डिसेंस में होता है। इसी तरीके से माइक्रोस्पोरोजेनेसिस मियोसिस के मियोसिस के थ्रू पॉलन ग्रेन का फॉर्मेशन होता है। Anther डेवलप होता है स्पोरोजिनस टिश्यू में, स्पोरोजिनस टिश्यू को पीएमसी कहते हैं, पीएमसी में मियोसिस होता है, मेगा माइक्रोस्पोर टेट्राड बनता है, माइक्रोस्पोर टेट्राड डेवलप होकर पॉलन ग्रेन का फॉर्मेशन करता है, पॉलन ग्रेन को मेल गैमेटोफाइट कहते हैं, मेल गैमेटोफाइट कहते हैं। पॉलन ग्रेन में बहुत सारा न्यूट्-, मतलब न्यूट्रिएंट होता है, इसको एथलीट वगैरह यूज करते हैं। इसका डायमीटर 25 से 50 नैनोमीटर का माइक्रो, मा, सॉरी माइक्रोमीटर का होता है। और इसमें दो प्रोमिनेंट लेयर पाई जाती हैं, इंटाइन और एक्साइन। इंटाइन कॉन्टिन्यूअस होती है, एक्साइन में जर्मपोर मिलता है, स्पोरोपोलिनिन की बनी होती है। और मैच्योर पॉलन ग्रेन में वेजिटेटिव सेल और जनरेटिव सेल होते हैं, जनरेटिव सेल आगे चल के दो में डिवाइड हो जाता है। ठीक है, बस यही सारी चीज़ें हम लोग ऐसे पढ़ रहे थे। और 60% एंजियोस्पर्म टू सेल स्टेज में सेडेड हो जाते हैं और बाकी 40% में थ्री सेल स्टेज में सेडेड होते हैं। पॉलन ग्रेन एलर्जी भी काज करते हैं, जैसे पार्थेनियम कैरेट ग्रास से होता है, अस्थमा और ब्रोंकाइटिस होता है।
pollen grain की वायबिलिटी की बात करें तो सीरियल्स में राइस और वीट में 30 मिनट, रोजेसी, लेग्यूमिनेसी, सोलेनेसी में कुछ मंथ तक, और पॉलन बैंक जिसमें नाइट्रोजन लिक्विड में minus one ninety six degree temperature पे पॉलन ग्रेन को स्टोर करके रख लिया जाता है। अब हम बात करते हैं pistil या फिर ovule और फीमेल गैमेटोफाइट में, यानी कि कहीं ना कहीं हम फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट के बारे में बात कर रहे हैं। इसमें गाइनोसियम, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट वगैरह के बारे में बात कर लें तो या तो सिंगल pistil होगा या तो मल्टी pistil होगा। सिंगल होगा तो मोनोकार्पेलरी, और उसके बाद से अगर मल्टी बहुत होगा, एक से ज़्यादा होगा तो उसको मल्टी कार्पेलरी कहते हैं। अगर मल्टी कार्पेलरी अगर वो फ्यूज है तो सिन कॉर्पस, इसके एग्जाम्पल है पेपेवर, टोमेटो, मस्टर्ड। अगर वो फ्री है तो एपोकार्पस जैसे माइकेलिया, लोटस, रोज। Pistil की बात करें तो तीन पार्ट होते हैं, स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी। और ओवरी की बात करें तो ओवेरियन कैविटी, प्लेसेंटा और मेगा स्पोरेंजिया होता है जिसको हम ovule कहते हैं। ovule, ovule के मतलब एक ओवरी में एक ही ovule हो सकता है, जैसे एग्जांपल व्हीट, पैडी और मैंगो की बात कर लें। और एक ओवरी में एक से ज़्यादा ovule हो सकते हैं, जैसे पपाया, वाटरमेलन और ऑर्किड की बात कर लें। क्या बात क्लियर है? अब आइए आगे देखिए तो ovule की अगर बात करें तो उसमें फ्यूनिकल होता है। फ्यूनिकल ovule को प्लेसेंटा से अटैच करता है। हाइलम वो जगह होता है जहाँ पे ovule फ्यूनिकल से अटैच होता है। इंटेगुमेंट की अगर हम बात करें तो इंटेगुमेंट प्रोटेक्टिव नेचर का होता है, वो न्यूसलस को इनसर्कल करता है। न्यूसलस आगे चल के एम्ब्रियोसैक वगैरह का फॉर्मेशन करवाता है। तो माइक्रोपाइलर वो एक ओपनिंग होती है जहाँ पे इंटेगुमेंट एब्सेंट होते हैं, जहाँ से पॉलन ट्यूब आगे चल के हम डिस्कस करेंगे, पॉलन ट्यूब इंटर करता है। चैलाजल बेसल पार्ट होता है और अपोजिट होता है माइक्रोपाइलर एंड के। एम्ब्रियोसैक फीमेल गैमेटोफाइट होती है, न्यूसरल न्यूसेलस की सेल डेवलप होके एम्ब्रियोसैक का फॉर्मेशन करती है। megasporogenesis यानी मेगास्पोर मदर सेल से फोर मेगास्पोर बनते हैं जिसमें से थ्री डी जनरेट हो जाते हैं। एक सिंगल मेगास्पोर बचता है माइक्रोपाइलर एंड वाला, जिसको हम फंक्शनल मेगास्पोर कहते हैं, उसी से एम्ब्रियोसैक का फॉर्मेशन होता है। फॉर्मेशन ऑफ एम्ब्रियोसैक में फिर यही सारे की फ्री न्यूक्लियर डिवीजन होता है। फ्री न्यूक्लियर डिवीजन यानी फंक्शनल मेगास्पोर में न्यूक्लियस का डिवीजन होगा, दो, दो से चार, दो फिर चार से आठ हो जाता है, एट न्यूक्लिएटेड स्टेज आ जाती है। और जो मेच्योर होता है ना, मेच्योर होता है एम्ब्रियोसैक या फिर फीमेल गैमेटोफाइट, वो सेवन सेल एट न्यूक्लिएटेड होता है। क्या बात क्लियर है? और जो सिक्स न्यूक्लियाई हैं उसमें से तीन तीन का ग्रुप बन जाता है। एक, एक तीन ग्रुप में जो बनते, दो ग्रुप बनते हैं, एक ग्रुप को हम एग एपरेटस कहते हैं, दूसरे ग्रुप को एंटीपोडल कह देते हैं। जो एग एपरेटस होता है माइक्रोपाइलर एंड पे होता है और जो एंटीपोडल सेल होता है वो चैलाजल एंड पे होता है, और दो न्यूक्लियाई सेंटर में बची रहती हैं बड़े वाले सेल के अंदर। क्या बात क्लियर है? इतना सारा बात है और यहाँ पे ये फिगर आपको दिखा दिया गया है। क्या बात क्लियर है? यहाँ तक वीडियो में बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। I hope आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। इसके बावजूद भी कोई डाउट, कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करिएगा, मैं ज़रूर से रिप्लाई कर दूंगा। मिलते हैं इसके नए पार्ट के साथ जल्दी ही, तब तक आप पढ़ाई करते रहिए, मस्त रहिए। Thank you.